तो गाइस बात करेंगे frameless glasses की fitting को लेकर के। सबसे पहले एक चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ कि जो फ्रेम आप यहाँ पर देख रहे हैं वो पुराना है, मतलब कि उसमें केवल हम लेंसेज चेंज कर रहे हैं। फ्रेम जो है उनका पहले से पुराना था, उनका पावर चेंज हो गया है, इसीलिए हम नए पावर के लेंसेज इसमें लगाएंगे। सबसे पहले फ्रेम को उतारेंगे और इस फ्रेम में जो लेंसेज पहले से लगे हुए हैं, जिन लेंसेज को हम हटा रहे हैं वो लेंसेज अनब्रेकेबल है, यानी कि पोली है, इसीलिए ब्रेक नहीं हो रहे हैं। वरना अगर ब्रेकेबल होते, सी आर थर्टी नाइन होते नॉर्मल, तो उस कंडीशन में खोलते टाइम ही वो ब्रेक हो जाते। और जो फ्रेम, जो लेंसेज अब हम यूज़ करेंगे इस फ्रेम में, जो नए लेंसेज लगाएंगे वो भी पोली होने वाले हैं, तो वो भी अनब्रेकेबल ही है। फ्रेम खोलने के बाद फ्रेम को थोड़ा सा क्लीन करना है, जो भी रिफिट वगैरह उस पर चिपकी हुई है उनको हटाएंगे, वरना हम नई रिपीट उस पर फिक्स नहीं कर पाएंगे। तो उनको सबसे पहले हटा करके उसको थोड़ा सा क्लीन कर लो अच्छे से, ताकि नया फ्रेम उसमें फ़िक्स करने में कोई भी प्रॉब्लम हमें ना हो। अब गाइज़ यहाँ पर अगर ड्रिल की बात करें तो ड्रिल सभी लोगों के पास अलग-अलग ऑप्टिकल स्टोर पर अलग-अलग देखने को मिलने वाली है। हम जो इसमें ड्रिल यूज़ करेंगे वो कौन सी है वो भी आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए सबसे पहले जो नए लेंसेज है उनमें हम डेमो की हेल्प से मार्क करेंगे कि किस जगह पर एग्जैक्ट हमें होल करने हैं, तो वो मार्क करेंगे। और जो मार्क के लिए हम यूज़ कर रहे हैं पुराने डेमो है, आप मार्कर की सहायता से भी कर सकते हैं, मार्कर की हेल्प से भी। वो किस किस कंडीशन में, उसके लिए अलग से एक और हम दूसरी वीडियो बनाएंगे। अब गाइज़ यहाँ पर देखिए हमने होल कर लिए, मार्क कर लिया है कि किस जगह पर एग्जैक्ट हमें होल करने हैं। होल का सबसे इम्पोर्टेंट काम है, क्योंकि यहाँ पर पूरे फ्रेम का बैलेंस जो है होल पर ही डिसाइड होता है कि कहाँ पर उसका बैलेंस होगा, कहाँ पर नहीं होगा। और उसी तरीके से फ्रेम का बैलेंस, glasses का बैलेंस बराबर रखने के लिए होल एग्जैक्ट जगह पर होने चाहिए, अच्छी जगह पर होने चाहिए, ठीक जगह पर। तो हमने देखिए मार्क कर लिए। अब आप देखेंगे एक लेंस पर आगे के जो होल है वो ऊपर है थोड़ा सा, पीछे वाले थोड़े से नीचे हैं। तो वो हमने देख कर के लिया है कि किस तरीके से फ्रेम नोज़ पे भी जो है फिक्स आए, उसके साथ साथ हमारे कान पे भी फिक्स आए। इसको देख करके आपको डेमो पे होल करने हैं और साथ ही साथ फ्रेम का बैलेंस भी बराबर रहे। तो अब मार्क जो हमने किए उनको थोड़ा सा गहरा करेंगे ताकि जो ड्रिल है वो लेंस पर फिसले ना, क्योंकि वरना हम अगर लेंस पर होल करेंगे उस कंडीशन में अगर ड्रिल फिसल जाती है लेंस पर तो जो है लेंस पर पूरा स्क्रैचेस हो जाएंगे, लेंस ख़राब हो जाएंगे।
तो जो जो ड्रिल हम इसमें यूज़ कर रहे हैं वो आप देख सकते हैं, ये ड्रिल है हमारे पास। किसी किसी के पास फिक्स ड्रिल भी होती है जिसमें लेंस फिक्स हो जाता है और उसके बाद जो है वो अपना दोनों होल एक साथ कर देती है। लेकिन हम इसका यूज़ कर रहे हैं, हम वो ऑटो में आ जाता है, वो जो ड्रिल है वो ऑटो में आ जाती है और यहाँ पर हम मैनुअल कर रहे हैं, अपने हाथ से अपने हिसाब से बैलेंस करेंगे ताकि बैलेंस ठीक तरीके से। अब ऑटो मशीन में क्या होता है कि ऑटो में अगर हम होल कर रहे हैं तो उसमें फिक्स होता है कि उसी जगह पर करना है, लेकिन हम अगर अगर हम अपने हाथ से एक एक होल अलग करते हैं तो मैनुअल, तो वो हम बैलेंस के हिसाब से किस तरीके का हमें बैलेंस रखना है फ्रेम का, उस हिसाब से हम अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो ये हमने अपने होल कर लिए कि आ, कस्टमर का हमने फेस देखा कि उसका फेस किस तरीके का है और उस हिसाब से हमें उसके फेस पर फ्रेम का बैलेंस रखना है और उसी हिसाब से हम यहाँ पर होल कर रहे हैं फ्रेमलेस में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी अगर आप लोग fitting करते हैं तो, या फिर अगर आप अपने लिए eye glasses बनवा रहे हैं तो भी ये चीज़ें आप पहले बता सकते हैं वहाँ पर कि आपको किस तरीके से हमारा बैलेंस रखना है फ्रेम का, तो ताकि वो उसी हिसाब से आपके eye glasses को फिट करे। फ्रेमलेस में ये सबसे बड़ी चीज़ मिल जाती है कि आप अपने फेस के हिसाब से उसे फिट करवा सकते हैं। ठीक है, होल हो गए हैं गाइस कंप्लीट। अब यहाँ पर हम इसमें रिपीट फिक्स करने का काम करेंगे। देखिए रिपीट फिक्स किए, अब रिपीट का जो एक्स्ट्रा पार्ट है, जो एक्स्ट्रा पार्ट इसमें आ गया है, आ जाएगा, उसे हम कट करेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर ये रिपीट लगाई। अब इसके बाद ब्लेड की मदद से, या फिर अगर आपके पास कोई दूसरी चीज़ है जिससे कि आप अपने हिसाब से जो भी आपको ठीक लगे, कंफर्ट लगे, उससे आप जो रिपीट का एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट कर लो। और कट करते टाइम ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो ब्लेड है या जिसकी भी मदद से आप रिपीट को कट कर रहे हो वो लेंस पर बिल्कुल भी ना लगे, लेंस पर बिल्कुल भी टच ना हो, वरना लेंस पर स्क्रैचेस हो जाएंगे तो आपका लेंस ख़राब हो जाएगा। अब उसके बाद हमें जो काम करना है वो करना है कि जो रिपीट का होल है, जो रिपीट हमने लेंस पर लगाई है, उसे थोड़ा सा और ज़्यादा चौड़ा कर लेंगे ताकि उस पर फ्रेम इजी तरीके से फिक्स हो। फ्रेम को फिक्स करते टाइम रिपीट में बेंड ना आए, क्योंकि अगर रिपीट में बेंड आ गया तो वहाँ पर ये दिक्कत हो जाएगी कि आपके फ्रेम का बैलेंस जैसा आप रखना चाह रहे हो वैसा नहीं रहेगा। तो इसी वजह से आपको जो है उस होल को थोड़ा सा चौड़ा कर लेना है ताकि फ्रेम उसमें आराम से फिक्स हो जाए। तो अब यहाँ पर देखिए फ्रेम इसमें फिक्स हो जाएगा आराम से।
कोई दिक्कत नहीं होगी। अब एक और चीज़ गाइस मैं बता दूं कि बहुत से लोग आपने देखे होंगे जो फ्रेम में, फ्रेमलेस फ्रेम में गम लगाते हैं, फेविक्विक या इसी ऐसा कुछ, जिससे कि फ्रेम परमानेंटली फिक्स हो जाता है। वो इसलिए किया जाता है क्योंकि बहुत से कस्टमर की डिमांड होती है कि ये फ्रेमलेस क्या होता है गाइस, अगर हम इसमें फेविक्विक या कोई गम नहीं लगाते हैं तो ये दो चार महीने यूज़ करने के बाद, खोलने के बाद, पहनने के बाद, उतारने के बाद, पहनने के बाद लूज़ हो जाता है, वो चारों तरफ से हिलने लगता है। तो उस कंडीशन में वहाँ पर वो गम लगा देते हैं ताकि वो ऐसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाए, वो हिले ना, बिल्कुल लूज़ ना हो जाए। और यहाँ पर देखिए हमारा फ्रेमलेस आई ग्लासेस तैयार हो गया है।